हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी Cheesy Garlic Bread. इसे हम लेफ्ट ओवर ब्रेड से बना सकते हैं। तो जब भी हमारे घर में ब्रेड बच जाए, इससे आप बहुत टेस्टी सी Cheesy Garlic Bread बना सकते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं।
Cheesy Garlic Bread बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और बोल में हम डालेंगे ढाई चम्मच बटर। तो ये रूम टेम्परेचर का होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। बटर को पहले से फ्रिज से निकाल के थोड़ी देर के लिए बाहर रख दें। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ढाई टीस्पून बारीक कटी हुई लहसुन। तो लहसुन को आप बारीक ही काटें, नहीं तो आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती। अब इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून पेरी पेरी मसाला और एक टीस्पून ही हम डालेंगे मिक्स हर्ब्स। तो अगर आपके पास मिक्स हर्ब्स ना हो तो आप इसमें ऑरिगेनो डाल सकते हैं। और एक टीस्पून ही हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो यहाँ पे आपको एक से डेढ़ मिनट तक इसे मिक्स करना है ताकि ये बहुत ही क्रीमी बन जाए। तो यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ मिनट तक इसे मिक्स कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बहुत ही क्रीमी बन चुका है। तो इसी तरह का हमें क्रीमी टेक्सचर चाहिए। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ चार स्लाइस ब्रेड के। तो आप यहाँ पे ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आज आपको दो तरह से Cheesy Garlic Bread बना के दिखाऊँगी। बहुत लोगों को बहुत कम बटर में खाना पसंद होता है, ज़्यादा बटर खाना पसंद नहीं होता है, तो उनके लिए भी मैं आपको बना के दिखाऊँगी कम बटर में कैसे बनाया जा सकता है Cheesy Garlic Bread बहुत ही टेस्टी तरीके से। यहाँ पे मैंने एक ब्रेड स्लाइस के ऊपर गार्लिक बटर को स्प्रेड कर लिया है अच्छी तरह से, आप देख सकते हैं। चारों कॉर्नर्स में हमें अच्छी तरह से गार्लिक बटर को स्प्रेड करना है। तो इसे आप इवनली स्प्रेड करें और थिन लेयर ही स्प्रेड करें, ज़्यादा मोटा आप बटर ना लगाएँ। तो यहाँ पे मैंने एक स्लाइस में कंप्लीट कर लिया है। दूसरे वाले स्लाइस में भी हम अच्छी तरह से गार्लिक बटर को स्प्रेड कर लेंगे। तो ब्रेड के कॉर्नर्स में गार्लिक बटर को लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये क्रिस्प नहीं बनेंगे। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। तो यहाँ पे मैंने बहुत अच्छी तरह से गार्लिक बटर को चारों कॉर्नर्स में स्प्रेड कर लिया है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे ग्रेटेड मोज़रेला चीज़। तो अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ ना हो तो आप इसके ऊपर प्रोसेस्ड चीज़ भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ डाल दिया है, आप देख सकते हैं। आप इसकी क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। तो आपको ज़्यादा चीज़ चाहिए तो ज़्यादा डाल सकते हैं, कम चीज़ पसंद करते हैं तो कम भी डाल सकते हैं। अब इसे डालने के बाद इसे हम दूसरे वाले स्लाइस से कवर कर देंगे इस तरह से और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। अब इसके ऊपर वाले हिस्से में भी हम गार्लिक बटर अच्छी तरह से फैला देंगे इस तरह से। तो यहाँ पे पतला लेयर ही आप फैलाएं, इसे आप मोटा ना बनाएं, नहीं तो ये बहुत ही ऑयली बन जाती है।
तो यहाँ पे ये रेडी हो चुका है टोस्ट के लिए। तो आप चाहें तो इसे सैंडविच मेकर में भी टोस्ट कर सकते हैं, लेकिन आज मैं इसे पैन में टोस्ट करूँगी। अब मैं आपको दूसरा मेथड दिखा रही हूँ। इसमें हम बहुत ही कम बटर और मोज़रेला चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। तो जिन्हें कम बटर खाना पसंद है वो भी इस तरीके से इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक ब्रेड के स्लाइस में इस तरह से गार्लिक बटर को स्प्रेड कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही थिन लेयर लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह का आप थिन लेयर लगाएं। अब इसके ऊपर हम मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। तो यहाँ पे आप चीज़ थोड़ा कम ही डालें, क्योंकि इसे हमें कम बटर और कम चीज़ में बनाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा कम चीज़ ही डाला है। अब जो दूसरा वाला स्लाइस है उससे इसे हम कवर कर देंगे। दूसरे वाले स्लाइस में हम अंदर की तरफ से हम गार्लिक बटर नहीं लगाएंगे, ऊपर की तरफ में हम बहुत ही पतला लेयर गार्लिक बटर का लगा लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही पतला लेयर मैंने लगाया है। तो यहाँ पे हम अंदर की तरफ से हमने गार्लिक बटर नहीं लगाया है, तो इसे हम इस तरह से कम बटर में बना सकते हैं। तो यहाँ पे ये रेडी हो चुका है टोस्ट के लिए। तो इन दोनों को हम पैन में टोस्ट कर लेंगे। तो पैन को आप पहले से थोड़ा सा गर्म करके रखें। उसके बाद जो बटर वाला हिस्सा है उसे हम नीचे की तरफ डालेंगे इस तरह से, और ये ऊपर वाले हिस्से में फिर से हम पतला लेयर बटर का लगा देंगे। तो यहाँ पे आप इस तरह से इसे लगा दें और लगाने के बाद इसे हमें ढक्कन लगा के 30 से 45 सेकंड के लिए टोस्ट करना है। बीच-बीच में आप इसे चेक करते रहें और जैसे ही ये नीचे की तरफ से क्रिस्प हो जाए इसे हम टर्न कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने ढक्कन लगा दिया है। अब इसे हम चेक कर लेंगे। तो नीचे की तरफ से आप इसे इस तरह से चेक कर ले और इसे आप फ्लिप कर दे। तो देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आया है ऊपर की तरफ में। इसे फिर से हम कवर कर देंगे और इसे हम थोड़ी देर सेक लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये नीचे वाले साइड से भी क्रिस्प हो चुका है, तो इसे हम निकाल लेंगे। और दूसरा वाला जो हमने कम बटर लगाया हुआ था उसे भी हम इसी तरह से इसी प्रोसेस से टोस्ट कर लेंगे। तो ऊपर वाले हिस्से में मैंने थोड़ा सा पतला लेयर गार्लिक बटर का लगा दिया है और इसे भी हम ढक्कन लगा के सेक लेंगे। तो यहाँ पे अब आपको थोड़ा कम टाइम लगेगा क्योंकि पैन हमारा बहुत ज़्यादा हीट हो चुका है। तो यहाँ पे आप इसे जल्दी ही चेक कर लें और इसे आप फ्लिप कर दें। और फ्लिप करने के बाद आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर आया है जिसमें हमने कम बटर लगाया था और कम चीज़ डाला था। तो ये रेडी हो चुका है दोनों साइड से। तो इन दोनों को हम सर्व कर लेंगे। अब इसे हम कट कर लेंगे स्लाइस में। तो आप चाहें तो अपने हिसाब से इसे कट करें, मोटा पतला। तो मैं एक ब्रेड में चार कट लगा रही हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चीज़ कितनी अच्छी तरह से मेल्ट हुई है और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये खींच रही है। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आती है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही पसंद आएगी।
और जिन्हें कम बटर में खाना पसंद है वो भी इस रेसिपी को बना सकते हैं कम बटर डाल के। तो ये देखिए, ये कितनी टेस्टी लग रही है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।